हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। तो आज का हमारा टॉपिक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला बेटा, excretory products and their elimination from your human physiology. तो हमने जो क्रैश कोर्स स्टार्ट किया था बेटा, उसके अंदर अगर आपको अच्छे से देखना है तो आप आराम से 340 से आगे जा सकते हो। एंड मैं आपको क्वेश्चन पेपर्स भी करा के लेने वाला हूँ biology as well as the chemistry के। This is the chapter number 19, तो हमने 18 चैप्टर्स पहले से कवर कर दिए। High summary of your chapter from your NCERT, total 100% data आपके NCERT से बिलोंग करने वाला है, तो आपको दिक्कत कुछ भी नहीं आने वाली। एंड मैं अभी अपने हॉस्टल पर आ चुका हूँ, यहाँ पर सभी चीज़ें ठीक है, सेटअप अच्छा है एंड सभी चीज़ें अच्छी होने की वजह से हमारे क्लासेस फिर से चालू हो गई है। अभी आपको YouTube के ऊपर रेगुलर वीडियोस मिल जाएगी for the NEET 22, for the NEET 23 as well for the 24 also. तो यस, बने रहिएगा हमारे साथ एंड सभी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से कवर करने वाले हैं। तो चलो इस प्यारे टॉपिक को जल्दी से स्टार्ट करके खत्म भी करते हैं विद इन थर्टी मिनट्स, ठीक है। तो देखना सोल्यूबिलिटी सबसे पहले देखेंगे बेटा, अमोनिया, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा आपका सोल्यूबल होता है पानी के अंदर, ठीक है। एंड यूरिक एसिड आपका इनसोल्यूबल होता है एंड बीच में का होता है बेटा आपका सोल्यूबल यूरिया, ठीक है। तो सबसे खास चीज़ देखना बेटा, ठीक है, जिनके पास सबसे ज़्यादा पानी है तो क्या करेंगे, अमोनिया का एक्सक्रीट करेंगे बेटा, ठीक है। जस्ट इमेजिन मेरे पास अभी बहुत ज़्यादा पानी है, मतलब कि पानी के रिस्पेक्ट में मैं बहुत ज़्यादा रिच हूँ, ठीक है, हालांकि मेरे पास नहीं है बट स्टिल। तो देखना कि मैं क्या एक्सक्रीट करूंगा, मैं अमोनिया का एक्सक्रीट करूंगा बेटा। आपको अमोनिया का फॉर्मूला वगैरह मालूम है, ठीक है, N H three and all उसके बाकी के प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो अमोनिया ही क्यों बेटा, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपके मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के थ्रू या तो आपके एक्सक्रीटरी एक्टिविटीज़ के थ्रू यही आपका प्रोडक्ट बनता है। फिर बाद में यूरिया आ जाएगा बेटा, ठीक है, ठीक है। एंड उसके बाद यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स आप कह सकते हो, ठीक है। तो सोल्यूबल सबसे ज़्यादा कौन बेटा, अमोनिया। तो अमोनिया जिसके ज़्यादा, जिसके पास जितना पानी होगा वो अमोनिया सिक्रेट करेगा। जिसके पास medium level of water urea secrete करेगा। जिसके पास सबसे कम पानी वो क्या सिक्रेट करेगा, यूरिक एसिड। यूरिक एसिड मतलब कौवे की टट्टी बेटा, ठीक है। तो आपको काऊ, काऊ नहीं बेटा, क्रो बेटा, ठीक है, यस। तो क्रो की कभी टट्टी देखी है, वाइट वाइट सी, यस बेटा, वही आपका यूरिक एसिड होता है। कौवे के पास पानी ज़्यादा नहीं होता, ठीक है, आप कह सकते हो। सो टॉक्सिसिटी देखना बेटा, ठीक है बेटा, second just let me close the window, क्योंकि यहाँ पर अभी अजान स्टार्ट हो चुकी है। एंड यस देखना, यस टॉक्सिसिटी लेवल अगर आप हम देखेंगे मेरे दोस्तों, तो अमोनिया बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होता है। बहुत ज़्यादा टॉक्सिक मतलब क्या होता है बेटा, अगर आपके बॉडी में रहेगा ना तो सबसे ज़्यादा दिक्कत आपका अमोनिया दे सकता है। यूरिक एसिड टॉक्सिक नहीं होता, तो आपके बॉडी में वो सेव भी फॉर्म में रह सकता है, बट यस एक्सक्रीशन ऑलवेज अच्छा ही होता है बेटा, ठीक है। एंड नॉर्मल यूरिया भी आपका टॉक्सिक होता है। हम क्या सिक्रेट करते हैं बेटा, अमोनिया करते हैं? नहीं बेटा, हम क्या करते हैं, यूरिया सिक्रेट करते हैं बेटा। मैं तो यूरिया करता हूँ, सुसु, ठीक है, वगैरह यूरिया वगैरह आ जाएगा, ठीक है। अमोनिया आपके जिनके पास पानी होगा, यूरिक एसिड जिनके पास पानी नहीं होता बेटा, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। That don't need to conserve water, जिनके पास पानी की कुछ कमी नहीं है वो सिक्रेट करेंगे ammonia. Which conserve some water, थोड़ा सा पानी जिसे सेव करने की, कंजर्व करने की जरूरत है वो आपका अमोनिया करेगा। और जिसे पानी जरूरत करने की या तो कंजर्व करने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है बेटा, वो आपकी यूरिक एसिड सिक्रीट करते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर देखा था, ठीक है। सबसे खास चीज़ बोनी फिशेस, इसे इस्थियोसाइट्स के अंदर कन्वर्ट करेंगे या तो कंसिडर करेंगे। तो जो फिशेस आप खाते हो इस्थियोसाइट्स, जिनके बीच में बोन्स होते बेटा, वो क्या सिक्रीट करेंगे, अमोनिया। एक्वेटिक एम्फीबियंस बेटा, तो नॉर्मली एम्फीबियंस दो टाइप्स के हो सकते हैं, ठीक है। नॉर्मली एक्चुअली ऐसा नहीं होता बेटा, मैं आपको बता दूंगा।
एम्फीबियंस मतलब क्या, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो कि आपके पानी में भी रहते हैं दोस्तों, ठीक है। अभी बेटा नहीं बोलूंगा, ठीक है, मैं अभी दोस्तों बोलूंगा, आप मेरे बेटे नहीं हो बेटा, आप मेरे दोस्त हो एंड आप मेरे भाई साहब हो, ठीक है। तो एक चीज़ देखना भाई साहब कि बोनी फिशेस हो जाएंगे, फिर बाद में एक्वेटिक एम्फीबियंस जो नॉर्मली आपके पानी के अंदर रहते हैं वो आपका अमोनिया सिक्रेट करेंगे। प्लीज़ यार एक दो मिनट के लिए बैकग्राउंड साउंड को थोड़ा सा नज़रअंदाज कीजिएगा प्लीज़, क्योंकि यार आ, कल से मैं इस लेक्चर को ना अजान होने के बाद स्टार्ट करूँगा, ठीक है। I am sorry for that. And uh, अगर हो सके तो मैं इस रूम को थोड़ा सा साउंड प्रूफ भी कर दूंगा ताकि बाहर की ऐसी आवाज़ें अंदर ना आ सके, ठीक है। यस, तो देखना अच्छी चीज़ होती है, भगवान का कुछ तो सुनना, बट स्टिल क्लासेस के अंदर डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो एक्वेटिक क्या होना चाहिए बेटा, एम्फीबियंस, ठीक है। तो नॉर्मली जो आपके ऑर्गेनिजम्स एम्फीबियंस जो पानी के अंदर रहते हैं, they are considered as the aquatic amphibians and normally the aquatic insects arthropoda, ठीक है। So the class arthropoda which belongs to your aquatic species is considered into the ammonia, which secrete the ammonia. So this is called as the ammonotelic, the organism which secrete the ammonia, ठीक है। Yes, next one is your urea. Urea is little bit toxic, ठीक है, could be the toxic. अगर मेरे बॉडी के अंदर मेरी किडनीज खराब हो जाएगी, ठीक है, आपको मालूम है, तो डायलिसिस करना पड़ेगा। So what is the need of dialysis? The need of dialysis is very simple, because urea could be the harmful, could be the harmful, ठीक है, not the always. In little bit amount it is very essential for my osmotic regulation, but if the critical level get increased by some percentage, then it could be toxic for me and it could consider some osmotic imbalance, ठीक है। And due to the osmotic imbalance there could be the multiple minerals factors you can say consider affect हो सकते बेटा, ठीक है। यहाँ पे देखना खास चीज, इसके पास आते आपके मैमल्स, खास करके हम बेटा, ठीक है। तो एक चीज देखना, ठीक है, मैमल्स को कैसे कंसिडर करना बेटा, हम मैमल है, ठीक है, हमारे पास मैमरी ग्लैंड्स है ना, इतनी तो चीजें मालूम है, हमारे पास मैमरी ग्लैंड है बेटा। तो मैमल्स है तो मैमल्स क्या सिक्रेट करते हैं, सुसु करते बेटा। सुसु क्या होती है, यूरिया होती है। टेरेस्ट्रियल एम्फीबियंस, ठीक है, एक्वेटिक एम्फीबियंस यहाँ पर थे मेरे दोस्तों, ठीक है। अभी यहाँ पर आपको टेरेस्ट्रियल कंसिडर करना है। अरे हाईलाइट क्यों नहीं हो रहा, मेरे साथ ऐसा की होता है? अरे यार ये मेरा लैपटॉप ना बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो कि बेवफा है, ठीक है। चलेगा, पेन यूज़ कर ले तो पेन पेन यूज़ करते समय थोड़ा सा लैग हो जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा देख लेना बेटा, वीडियो ऑडियो अच्छे से चलेगा बट यस थोड़ा सा लैग हो सकता है। तो आप देखना यहाँ पर आपकी मराइन फिशेस आते हैं बेटा। यहाँ पर फिशेज में कोई आपका इस्थियोसाइटिस कॉन्डियासाइटिस कोई भी नहीं बेटा। यहाँ पर नॉर्मल आपकी मराइन फिशेस जो जो fishes basically normally marine environment के अंदर रहेगी वो आपका यूरिया सिक्रेट करती है बेटा। यूरिक एसिड टॉक्सिक नहीं होता, ठीक है। तो जो कौवे की टट्टी होती है बेटा, ठीक है, टट्टी नहीं कह सकती, जस्ट वी कैन कंसिडर, ठीक है, वो अलग चीज़ हो जाएगी, ठीक है। नहीं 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 उससे कंसिडर मत करना, ठीक है, वो थोड़ी सी अलग चीज़ हो जाएगी, but still yes we can consider. तो अब देखना रेप्टाइल्स आ जाएंगे बेटा। आपने हमेशा देखा होगा अपना जो माला होता है बेटा, रेप्टाइल्स की टट्टी पाई जाती है। बर्ड्स आपको बेसिकली मालूम है, land snails as well as the insects, ठीक है। सो ये आपकी यूरिकोटेलिक होते हैं, हम यूरियोटेलिक है, यूरिया सिक्रेट करते हैं, एंड इंसेक्ट्स अमोनिया सिक्रेट करते हैं, तो अमोनियोटेलिक होता है भैया। भैया आपने यहाँ पर फाइव मिनट्स क्यों लगा दिया?
क्योंकि इसके ऊपर एक क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाईएस्ट है बेटा, ठीक है। तो इसको नज़रअंदाज मत, नज़रअंदाज मत कीजिएगा मेरे दोस्तों, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अभी हम देखते हैं एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स बेटा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे खास चीज़ एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स रिलेटेड में थोड़ा सा कंफ्यूज हुआ करता था, बिकॉज आई वाज थिंकिंग कि the anus, the rectum, they are the excretory organs, ठीक है, they are the, you can say they are the tracts, ठीक है। Rectum stores some kind of excretory product some, some particular amount of time, you can say, ठीक है। Anus help in the excretion of products, some excretory products you can say. So the most essential thing you should know about is the excretory organs are the different, as like we are having kidneys. Kidneys मतलब iPhone बेटा, ठीक है, yes yes, ठीक है। So the kidneys are the excretory organs and not the anus and the rectum. They are the, they are the type of, you can say that the part of alimentary canal, ठीक है, so which help in the excretion, ठीक है, which help in the excretion, and that is the different kind of the excretion, ठीक है, that's of the feces. But here is the very different thing, excretory organ, the thing which do help in the excretion, you can say, ठीक है। So the next important thing is flatworms, rotifers as well as amphioxus, ठीक है। They use flame cells as you know, and it is also called as the protonephridia, but along with the excretion they also help in the osmoregulation, ठीक है। So more than the excretion, the osmoregulation is also important, you can say, ठीक है। So annelids like earthworm use nephridia, insects as you know Malpighian tubules, arthropoda, ठीक है। Prawn, which are the crustaceans as you know, they use antennal or the green gland, also mentioned in your NCERT animal kingdom, ठीक है। Please go in your animal kingdom section and please do highlight these points, because these particular points could help in your NEET examination, ठीक है। It could be NEET 22, NEET 23 or the NEET 24, but these points, these all of the points are very essential and important, ठीक है। The next important point is human kidney, ठीक है। So if you can sell your kidney, ठीक है, so to whom you can sell your kidney? The first thing, the tissue matching is very important, because if the tissue doesn't get matched, the graft rejection is more specific thing, ठीक है there. So you should have some graft rejection things and all things, you should consider all the things. But the kidneys, ठीक है भैया, why should <laughs> you are speaking about that transplantation and all, ठीक है भैया, क्योंकि एक फोन आता है बेटा एक किडनी ट्रांसप्लांट करने के बाद, ठीक है, I was just kidding and out of joke, ठीक है। तो किडनीज देखना बेटा, आपका लास्ट थोरेसिक, लास्ट थोरेसिक मतलब कितना होता है बेटा, ठीक है, टी ट्वेल्व, ठीक है, लास्ट थोरेसिक, थोरेसिक वर्टिब्राज कितने बेटा, ट्वेल्व, तो लास्ट थोरेसिक मतलब टी ट्वेल्व टू थर्ड लंबार बेटा, ठीक है, तो एल थ्री, तो टी ट्वेल्व टू एल थ्री आपका क्या होता है, किडनीज होता है। एंड आपको इसी फॉर्म में पूछेंगे, नॉट दिस फॉर्म, ठीक है बेटा। एक चीज देखना, नीट इतना भी गधा नहीं है, यानी कि इतना भी गधा नहीं है कि आपको last thoracic and third lumbar पूछे, टी ट्वेल्व टू एल थ्री के बीच में होता है। Please recognize these things in your NEET examination and please note down these particular things in your NCERT 2, ठीक है। So closer to the dorsal back side, ठीक है। So I am gonna touch to the peritoneal, you can say, so this could be there, ठीक है, yes, retroperitoneal, all the things, ठीक है, you are going to learn in your MBBS, ठीक है। So यहाँ पर सबसे खास चीज देखना, किडनी दिखती कैसी है, इसकी तो आंखें बना देता हूँ बेटा, वेट सेकंड अच्छी दिखेगी थोड़ी सी, ठीक है, ओके। अभी आंखें मुंह बना दिया, अभी क्या है बेटा, यहाँ पर थोड़ा सा इसका ऐसे बना देता हूँ, अभी इसके हाथ निकाल देता हूँ बेटा, ये एक हाथ तो दिया बेटा, ठीक है। सबसे खास देखना, लेंथ में होती है टेन टू ट्वेल्व सेंटीमीटर, ठीक है। आई थिंक आपके NCERT के अंदर टेन टू ट्वेल्व दिया है, मैंने भी जैसे पढ़ा है टेन टू ट्वेल्व हमारे बुक के अंदर भी, ठीक है बेटा। टू सेंटीमीटर आपके नॉर्मल इसके अंदर हो जाएगी थिकनेस के अंदर वगैरह, ठीक है। एंड ब्रेथ वगैरह आप कह सकते हो पाँच सेंटीमीटर के बेटा। इसका वेट नॉर्मल ह्यूमन एडल्ट के अंदर बेटा यहाँ पर वन फिफ्टी मतलब डेढ़ सौ ग्राम का होता है बेटा, ठीक है। तो कितने रुपीस देगा? डेढ़ सौ रुपीस देगा। कितने रुपीस देगा? डेढ़ सौ रुपीस देगा। कितने रुपीस देगा? ठीक है, डेढ़ सौ रुपीस देगा। तो यार वो कचरा शेट यार कितना सही कैरेक्टर है from Hera Pheri you can say. So हाँ यार ठीक है, चरस गांजा एंड ऑल, ठीक है, यू कैन से, एंड सही है, ठीक है। मतलब मुझे ज़्यादा मूवीज उतनी पसंद नहीं है, but still I watch Hera Pheri, फिर Hera Pheri, Dhamaal, welcome, Golmaal, Golmaal returns, Bhool Bhulaiyaa first, first ठीक है। The second one is not that much good, but you can say the Bhool Bhulaiyaa first is very interesting, ठीक है। If you are gonna watch it that is the lead. And the सबसे इंपॉर्टेंट मूवी इज द जब वी मेट, ठीक है। So it is one of my favourite movie. So everything is just covered in this movie and some kind of the emotions, thoughts, perceptions, the love, you can say, the, uh, the feeling of having someone which with whom you can consider your life and with whom you, you can enjoy your life, ठीक है। So the Jab We Met having something different kind of the vibes and, uh, basically ready movie, ठीक है, the oldest movies you can say. And Salman Khan की दो हज़ार पाँच से पहले या तो दो हज़ार दस से पहले सभी मूवीज, ठीक है, वांटेड एंड ऑल, ठीक है, वो भी अच्छी है, मतलब उतनी अच्छी नहीं बट स्टिल अभी के मूवीज़ के कंसिडर में, रेस थ्री के कंसिडर में बहुत अच्छी है। एंड अगर बात करेंगे तो भैया NEET के बाद बात करेंगे, ठीक है। मैं आपको ना लिस्ट दे दूंगा, ठीक है, आपको कौन सी वेब सीरीज़ देखनी है, जैसे कि पंचायत एंड ऑल, ठीक है, अभी मैंने देखी थी मनी हाइस्ट एंड बाकी की सभी चीज़ें, स्ट्रेंजर थिंग्स एंड ऑल, ठीक है। तो गॉड ऑफ वॉर वगैरह मत देखना, ठीक है, चिल, बाकी के आपको सभी चीज़ें दे दूंगा NEET के बाद। तो अभी फिलहाल just focus on the studies and will discuss later, ठीक है। सो फनल शेप होती है बेटा, आपका पेल्विस हो जाएगा, ठीक है। So pelvis the, the swollen part you can say, ठीक है, the swollen part you can say consider as a pelvis which enter your, not directly enter but the entering part of your kidney, ठीक है, from your hilum you can just consider, ठीक है, it is not the actual thing but still you can just recognize particular thing as a pelvis. So medulla, ठीक है, मेडुलरी पिरामिड्स होता है बेटा, जो कि आपके कैलिसिस की तरह आपके प्रोजेक्ट करेंगे। तो आपका जो कॉर्टेक्स होता है बेटा, ठीक है, मेडुलरी पिरामिड्स के बीच में कॉलम्स ऑफ बेटिनी की तरह एक्सटेंड करेगा, ठीक है। तो ये तीनों चीजें आपके इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ किडनी में हेल्प करेगी। पेल्विस फनल शेप होता है, मेडुला कैलिसिस की तरह आपका प्रोजेक्ट करेगा, कॉर्टेक्स आपका मेडुलरी पिरामिड्स के अंदर कॉलम्स ऑफ बेटिनी की तरह क्या करेगा बेटा, एक्सटेंड करता है। इस एक्सटेंड को हाईलाइट करना है बेटा, ठीक है, not overlap but to extend, ठीक है। एक किडनी के पास एक मिलियन नेफ्रॉन्स होते हैं। नेफ्रॉन्स क्या होते हैं बेटा? Basic structural as well as the functional unit of your kidney. So the functional unit of your kidney, you can say the nephrons.
There are the Glisson's capsules and all, ठीक है, द एवरीथिंग क्या यू एज यू नो, ठीक है बेटा, जैसे कि आपको मालूम था लिवर एंड ऑल, तो उस तरह का सिंपल वही आपका स्ट्रक्चर होता है, नेफ्रॉन आपका फंक्शनल यूनिट वगैरह हो जाएगा बेटा। तो यहाँ पर देखना माल्फिजियन बॉडी, ठीक है, माल्फिजियन बॉडी या तो आपका रेनल कॉर्पस्कल किस चीज़ से बनता है, ठीक है। फर्स्ट थिंग आपका ग्लोमेरुलस हो जाएगा, सेकेंड थिंग आपकी बोमैन्स की कैप्सूल हो जाएगी, ठीक है। तो जब भी ये दोनों चीज़ें बनती है बेटा, ठीक है, ग्लोमेरुलस किस तरह से बनेगा, ठीक है, इस तरह से ग्लोमेरुलस बनेगा, afferent nerve, the retracting part and the efferent nerve you can say, ठीक, not the nerve actually vein, sorry, ठीक है। And the most important thing is the Bowman's capsule, ठीक है। सो बोमैन्स कैप्सूल कुछ इस तरह से इसे होल्ड करेगी, ठीक है, इस तरह से। तो इस पार्ट को हम कंसिडर कर सकते हैं together, together both of this part as consider as the Malpighian body और द रेनल कॉर्पस्कल, ठीक है, और द आपके एनसीईआरटी के अंदर दिया है बेटा। आगे बढ़ेंगे, हमारा जो basic functional and the structural unit भी आप कह सकते हो वो आपका नेफ्रॉन था, ठीक है। तो मेजोरिटी ऑफ नेफ्रॉन्स के अंदर लूप ऑफ हेनले बहुत ज़्यादा टू शॉर्ट होता है एंड उन हम नेफ्रॉन्स को, नेफ्रॉन्स को हम कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स भी कहते हैं बेटा। आपको एक चीज़ बहुत एसेंशियल चीज़ बतानी है, नॉर्मल तरीके से बता दूंगा, ठीक है। Just consider this is the kidney, so the outer most is the cortex, ठीक है, जैसे कि ओवरी के अंदर भी आउटर कॉर्टेक्स होता है, इनर आपका मेडुला होता है। uh, आप कह सकते हो कि आपकी एड्रिनल ग्लैंड और ऑल आप सभी कंसिडर कर सकते हो, इनर मेडुला होता है बेटा, ठीक है। तो सबसे खास चीज़, मेजोरिटी ऑफ नेफ्रॉन्स कॉर्टेक्स के अंदर ही रहते हैं, नीचे आते नहीं है, तो इनको हम कहेंगे कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स, ठीक है। और जब भी आपका मेडुला के अंदर आएगा तो हम आगे जाके डिस्कस ही करने वाले कि उसे हम क्या कहेंगे बेटा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा, इसे हम कहते हैं जस्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स, ठीक है। तो जो आपके कॉर्टेक्स के अंदर रहेंगे उसे हम कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स कहेंगे। तो लूप ऑफ हेनले अगर लॉन्ग होगा और मेडुला के अंदर चला जाएगा तो उसे हम जस्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स कहते हैं। इन दो चीज़ों के बीच में डिफरेंशिएट करना it is a very essential thing. Cortical nephrons just extend, majority, majority are the cortical nephrons just extend between the cortical region, and the remaining are the loop of Henle is the very long and goes into the deep into the medulla, and these are considered as the juxtamedullary nephrons. You should consider these particular things, and these all these notes and all these points have belongs to your NCERT and nothing else, and this could be boosting, boosting turning point, you can say turning point of your NEET journey, ठीक है। So please do watch till, till the end, and yes मैं बहुत जल्दी से आपको सभी चीज़ें दे दूंगा बेटा, ठीक है। यार कैसे होता है लाइफ में ना, एक चीज़ बहुत, एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ सीख लो, ठीक है। कभी कभी आपको लगता है कि यार आपने जितना भी किया है ज़िंदगी में तो वो थोड़ा सा ड्रॉप हो रहा है, ऐसा लगता है, होता भी है कभी कभार, ठीक है। तो इतना गंदा ड्रॉप जाता है ना, बट एक चीज़ समझना, गंदा गंदा ड्रॉप जाएगा, ड्रॉप जाएगा, ड्रॉप जाएगा, कहीं पर जाके रुक जाएगा, ठीक है। भाई इतना बूस्ट होता है ना वहां से, इतना बूस्ट होता है ना, आप कह सकते हो कि देखना आपका नॉर्मल जेट प्लेन था, अच्छा चल रहा था ना जेट प्लेन था, तो जेट प्लेन नॉर्मली क्रैश हो जाएगा, तो आपकी ज़िंदगी में दिक्कतें आएगी, रोना आएगा, लगेगा कि क्यों जी रहा हूँ मैं, एंड कुछ भी अच्छा नहीं होता, ठीक है। बट यार भगवान ना किसी को भी ऐसा नहीं छोड़ता, ठीक है। आपके पास भगवान होगा, जीसस क्राइस्ट होंगे, ठीक है, आप कह सकते हो, या अल्लाह होंगे, ठीक है, कोई भी होगा बेटा, ठीक है, भगवान भगवान होता है। तो यार एक चीज़ देखना कि आपको ना भगवान कभी भी ऐसा नहीं देखता नीचे हुए, आपको ना रॉकेट में बिठाएगा और कहीं दूर जाके छोड़ेगा बेटा, ब्लैक होल तक, ठीक है। So it is a very essential thing, life में ड्रॉप जाना भी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ड्रॉप के बाद ही आप सीख पाते हो कि यार जिंदगी में आगे बढ़ना कैसे है। The most important thing is the drop, and आपकी ज़िंदगी में ड्रॉप अभी आ चुका है बेटा, एंड आप अभी रॉकेट में बैठ के भी जाने वाले हो। So just trust the process and yes, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, वासा रेक्टा आपका एब्सेंट और रिड्यूस हो सकता है कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स के अंदर बेटा, ठीक है। इसका एक रीजन बता दूंगा, कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स के अंदर लूप ऑफ हेनले ज़्यादा एक्सटेंडेड नहीं होता मेडुला के अंदर, एक्चुअली नहीं होता, आप कह सकते हो। तो वासा रेक्टा उसके सराउंडिंग में नहीं होगा, ठीक है, काउंटर करंट मैकेनिज्म में उतना ज़्यादा हेल्पफुल नहीं करेगा। तो कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स के अंदर वासा रेक्टा नॉर्मली रिड्यूस फॉर्म में हो सकता है, तो एब्सेंट भी हो सकता है, ठीक है। तो भैया डीप में पढ़ा दो डायग्राम वगैरह, नहीं, it is it is not possible from my side because NEET 2022 is just on your, you can say doer, ठीक है, you can just say. So yes, मैं कुछ नहीं कर सकता। Virus and the threat protection, बेटा मेरी ज़िंदगी में वायरस लगा है, इसी के प्रोटेक्शन दे दूँ, ठीक है। तो glomerular filtration, tubular secretion and the reabsorption are the three procedures, are the three procedures of everything just happening inside your kidneys, you can say, ठीक है। So first thing is the glomerular filtration, आपका GFR बनेगा, वहां से तो सुसु ऊपर आना है बेटा, ठीक है। ट्यूबुलर सिक्रीशन होता है, कोई चीज़ें सिक्रीट करनी है, कोई चीज़ें एब्जॉर्ब करनी है, रीएब्जॉर्ब करना है बेटा, ठीक है। उसका सिक्रीशन है, उसका इंपॉर्टेंट है बेटा, ऑस्मो रेगुलेशन इंपॉर्टेंट करना है, ठीक है। तो सुसु को एक मायने में बनाना है, किडनी में ऑस्मो रेगुलेशन रखना है, दो चीज़ें नहीं चाहिए उसे बाहर भेजना है, जो चीज़ें चाहिए उसे रीअब्जॉर्ब करना है, ठीक है। So it is the very essential phenomena of your life, you can say, ठीक है, ऑफ योर किडनीज। एक litre of blood is filter per minute, इस चीज़ को हाईलाइट कर लो, ठीक है। ब्लड के बारे में दिया बेटा, ठीक है, नियर अबाउट दिया एंड ब्लड के बारे में दिया, ठीक है, इस चीज़ को अच्छे से समझ लेना। आगे जाएंगे मेरे दोस्तों, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन तीन लेयर से होता है। मुझे एक चीज़ बता दो, तीन लेयर हमने कहीं तो पढ़ा था एल्वेलाई के अंदर, ठीक है, एल्वेलाई की लेयर, ब्लड वेसल की लेयर एंड बीच में आपका होल्डिंग सब्सटेंस, उस तरह से सिमिलर स्ट्रक्चर है, सॉरी, ठीक है। एंडोथेलियम आपके ग्लोमेरुलर ब्लड वेसल्स का, ब्लड वेसल्स का एंडोथेलियम होता है, जैसे कि आपके एल्वेलाई के वक्त पास था बेटा, ठीक है। एपिथेलियम होता है बोमैन्स कैप्सूल का, जैसे कि आपके एल्वेलाई के पास था। बेसमेंट मेम्ब्रेन जैसे कि एल्वेलाई और आपके यस बेटा ब्लड वेसल के बीच में थी। तो सॉरी यार बेटा बोलने की आदत धीरे धीरे कम कर दूंगा, सॉरी, ठीक है, I am very sorry about this. देखा भाई साहब, ठीक है, यस। तो आप देखना कि आपके इसके बीच में होने वाला था। तो epithelial cells of the Bowman's capsule जो होता है बेटा, उसे हम कहते हैं, उसे हम कहते हैं भाई साहब पोडोसाइट्स, ठीक है। तो क्या कहते हैं, leave filtration leads of the slit pores आप कह सकते हो। तो जस्ट इमेजिन जस्ट इमेजिन मेरे दोस्तों, सो ये क्या है बेटा दोस्तों, ठीक है, जो फ्लो में आ जाएगा उसे देखेंगे। तो this is the Bowman's capsule. अगर मैं इसमें छेद बना दूंगा, छोटे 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 छेद, तो उसे हम कह सकते हैं podocytes. These are the filtration slits through which your GFR is form, you can say, ठीक है। सो अगर पानी हाथ में लिया है तो थोड़ा सा वाटर ब्रेक ले लेते हैं, आप भी ले सकते हो थोड़ा सा। Within ten minutes we are going to cover this all the whole the topic, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अभी, ठीक है, एक, एक पेज बचा होगा, ठीक है। इसके अंदर तो ये डायग्राम ही है ना बेटा, यहाँ तक ही पेज। इस common out of syllabus point हम नहीं पढ़ेंगे बेटा, आउट ऑफ NCERT पढ़ना ही नहीं है, थोड़ा ही बचा है, ठीक है। Within next ten minutes we are going to cover all the topic, ठीक है। Please kindly wait. So GFR कितना होता है बेटा, ये इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट है। 125 मिलीलीटर आपके मिनट में होता है, तो अगर आप इसे काउंट करोगे पूरे दिन में तो वन एटी वन एटी लीटर्स तक हो जाएगा। एंड नॉर्मल हमारी सुसु होती है वन टू वन पॉइंट फाइव लीटर, मतलब नाइन्टी नाइन पॉइंट नहीं, आप कह सकते हो नाइन्टी नाइन परसेंट आपका जी एफ आर बेसिकली रीएब्जॉर्ब किया जाता है बेटा, ठीक है। जक्स्टा ग्लोमेरुलर ग्लोमेरुलर अपैरेटस किस चीज़ से बनता है? डीसीटी प्लस एफरेंट आपके एट्रियोल से बनता है, ठीक है। जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपैरेटस आपके यस बेटा distal convoluted tubule plus afferent arteriole से बनता है। ग्लूकोज, अमाइनो एसिड्स और आपका सोडियम आपके एक्टिवली क्या होता है, एब्जॉर्ब होता है मेरे दोस्तों, ठीक है। आपका हाइड्रोजन, पोटेशियम, आपका अमोनिया कह सकते हो सिक्रेटेड होता है बेटा पीसीटी एंड द डीसीटी के थ्रू। 70 टू 80 परसेंट आपका इलेक्ट्रोलाइट एंड द वाटर आपका पीसीटी के थ्रू एब्जॉर्ब होता है, रीएब्जॉर्ब होता है बेटा, आप कह सकते हो। इसका एक रीजन है मेरे दोस्तों, पीसीटी के अंदर माइक्रोविलाइज होता है एंड माइक्रोविलाइज की वजह से सरफेस एरिया बढ़ता है। सरफेस एरिया ज़्यादा होने की वजह से इसके अंदर ये सभी चीज़ें पाई जाती हैं। अब इसके अंदर देखना, ascending loop of the Henle impermeable to the water होता है। इम्परमेबल वाटर होने की वजह से वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर डाइल्यूट यूरिन प्रोड्यूस की जाती है, क्योंकि वहाँ पर परमेबिलिटी होती है आपकी इलेक्ट्रोलाइट्स की, तो इलेक्ट्रोलाइट्स चले जाएंगे, पानी रहेगा तो आपकी डाइल्यूट यूरिन बनेगी। Descending loop of Henle is permeable to the water but impermeable to the electrolytes. So इसकी वजह से बेसिकली आपका क्या होता है मेरे दोस्तों, आपकी यूरिन क्या होती है, कॉन्सेंट्रेट होती है। पानी चला जाएगा, इलेक्ट्रोलाइट्स रहेंगे तो कॉन्सेंट्रेट हो जाएगा, ठीक है। कलेक्टिंग डक्ट सिक्रेट करती है पोटेशियम आपका H plus into the urine and the urea into the medullary area. इसका एक रीजन, प्रोबेबल रीजन आप कह सकते हो कि ऑस्मोरेगुलेशन प्लस बाकी की चीजें मेंटेन करने में हो सकता है, ठीक है।
कॉन्सेंट्रेशन कॉर्टेक्स के अंदर 300 मिली ऑस्मोलीटर होता है बेटा, और मेडुला के अंदर 1200 होता है, ठीक है। तो ये कॉन्सेंट्रेशन किस चीज़ के लिए लगता है बेटा, क्योंकि आपका काउंटर करंट मैकेनिज्म यहाँ पर एक्सटेंड कर रहा है बेटा, एंड इसे हम आगे जाके डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो ये सभी चीज़ होती है। किडनीज आपकी यूरिन बना सकती है चार times more concentrated than the initial filtrate, ठीक है। आपका जो नॉर्मल फिल्ट्रेट होता है मेरे दोस्तों, उससे आपका चार परसेंट ज़्यादा बनाया जा सकता है, ठीक है, चार टाइम्स, ठीक है। तो इस चीज़ को अच्छे से देखना। रेनिन एंजियोटेंसिन मैकेनिज्म, एक्चुअली मैं क्या करूँगा, इसका एक पिक निकाल के, इसका स्क्रीनशॉट वगैरह निकाल के आपको टेलीग्राम पर आज डाल दूंगा, ठीक है। इसे पढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं। देखना है एल्डोस्टेरोन सीक्रेट हो रहा है, नॉर्मल ब्लड प्रेशर है, फॉल इन द जीएफआर वगैरह हो रहा है, ये आपका रेनिन सीक्रेट करेगा, एंजियोटेंसिन वन एंजियोटेंसिन टू होगा, फिर बाद में आपका जाके कॉन्स्टेंट कॉन्ट्रेक्शन करेगा, अल्डोस्टेरोन सीक्रेट करेगा, लीवर का पार्टीजन है बेटा, एंजियोटेंसिन ये सीक्रेट करेगा, एक्टिवेशन में हेल्प करेगा। ये बहुत ज़्यादा सिंपल चीज़ है, ठीक है। ये तो वेरी सिंपल ना यार, ये सिंपल सिंपल ना, सिंपल सिंपल ना, ये सिंपल सिंपल है, तो सिंपल सिंपल चीज़ें खुद कर लो ना, ठीक है। हमारे टेलीग्राम का नाम है Vaibhav Deshmukh NEET, ठीक है मेरे दोस्तों। ओए वो दो, ओए मेरे क्यूट क्यूट से गदो, भैया क्यूट तो आप है, गधे बस हमें <laughs> नहीं बेटा, ठीक है, इतना भी खुद को बुरा मत समझो, आप भी थोड़ा सा क्यूट क्यूट दिखते हो, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, यस। तो एक चीज़ रिमेंबर करना बेटा, यहाँ पर रिमेंबर कहने के लिए भी कहा है, आपका आर ए क्या होगा बेटा, मैकेनिज्म बढ़ेगा। आर ए का फुल फॉर्म क्या है, आर ए क्या फुल फॉर्म क्या है बेटा, यस जल्दी से बता दो, ठीक है। ब्लड प्रेशर और आपका वॉल्यूम बढ़ जाएगा बेटा, ठीक है। आपका एट्रियल नाइट्रोजेटिक फैक्टर कम हो जाएगा बेटा, ठीक है। तो वहां पर देखना blood pressure and the volume आपका भी कम होने वाला था बेटा, ठीक है। एक्चुअली इसकी वजह से कम होगा, ठीक है, सॉरी सॉरी, अल्डोस्टेरोन की वजह से डीसीटी आपका एब्जॉर्ब करेगा एन ए प्लस, जिसकी वजह से आपका एक्टिव एब्जॉर्प्शन हो सकता है, ठीक है। यूरिन की पीएच सिक्स होती है, मतलब स्लाइटली एसिडिक होता है। 25 टू 30 ग्राम यूरिया हम क्या करते हैं, एक्सक्रीट करते हैं डेली, ठीक है। Diabetes, glycosuria and the ketonuria होता है बेटा, डायबिटीज मेलिटस, ठीक है। तो इसके अंदर आपका इंसुलिन सिक्रेट नहीं होगा तो आपको ग्लूकोज बढ़ेगा आपका ब्लड के अंदर वगैरह, तो ग्लाइकोसोरिया एंड द कीटोन्यूरिया क्यों, क्योंकि ग्लूकोज की बॉडी कीटोन की बॉडी इसके अंदर कन्वर्ट होती है एंड इसकी स्वीट स्मेल होती है बेटा, क्या होता है, स्वीट स्मेल होती है, ठीक है। तो इस स्वीट स्मेल से हम पता कर सकते हैं। Other organs which help in the excretion are the lungs, which could excrete 200 ml of the CO2 per minute. Sebaceous or the oil glands which secretes आपका excrete sterols, hydrocarbons, HCls as well as the waxes, ठीक है। The normal waxes you can consider in your yes ear cavity, ठीक है। Then yes your saliva which excretes some of the nitrogenous waste you can say, ठीक है। Next one is your important disorders. So renal calculi जिसे हम किडनी स्टोन भी कहते हैं बेटा, इसे हम मूतखड़ा भी कहते हैं, जिसके अंदर ऑक्सैलेट के स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स होते हैं जो कि आपके फंसे हुए होते हैं। यूरिया इन द ब्लड अगर पाया जाएगा बेटा, अगर किसी की किडनीज नॉर्मली ज़्यादा फंक्शनल नहीं है सो उसकी वजह से हो सकता है कि उसे यूरेमिया हो जाए, मतलब ब्लड के अंदर यूरिया इकट्ठा हो जाए बेटा। हेमोडायलिसिस मेथड से हम नॉर्मली सभी चीज़ें कवर कर सकते हैं। पहले हमें क्या करना पड़ेगा बेटा, मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। आर्टरी से ब्लड निकालना पड़ेगा, उसके अंदर हेपेरिन डालना पड़ेगा, ठीक है। उसको आ, सबसे खास चीज़ आप पता कर सकते हो बेटा कि सराउंडेड करना पड़ेगा डायलिसिंग फ्लूइड के अंदर एंड वेस्ट रिमूव करनी पड़ेगी, ठीक है। उसके अंदर आपकी नॉर्मली सेलोफोन ट्यूब वगैरह होती है, एंटी हेपेरिन डाल के आपको पंप करना पड़ेगा। यस, हेपेरिन एंटीकोएगुलेंट होता है जो कि आपके बॉडी में नेचुरली पाया जाता है। रीएब्जॉर्प्शन सबसे मिनिमम होता है आपके हेनलेस लूप के अंदर, ठीक है। सबसे ज़्यादा आपका हो जाएगा पीसीटी के अंदर, ठीक है। तो इस चीज़ को बहुत अच्छे से याद करना मेरे दोस्तों। इस टॉपिक को हमने बहुत ऑसम तरीके से कवर कर लिया है। अगर आपके इसके नोट्स चाहिए तो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो। एप्लीकेशन का नाम है Vaibhav Deshmukh NEET, ठीक है। तो एप्लीकेशन का नाम क्या है मेरे दोस्तों, वैभव, यार यहाँ पर नाम नहीं छप रहा, ठीक है। ये लैपटॉप बिना मेरा मार खा के मानेगा बेटा, ठीक है। Vaibhav Deshmukh NEET, यही सेम नाम जो का आपको YouTube पर मिलेगा, यह एप्लीकेशन है। एंड खास करके टेलीग्राम को ज्वाइन करना भूलना मत, क्योंकि टेलीग्राम का नाम भी यही है बेटा। टेलीग्राम एप्लीकेशन YouTube सभी नाम यही है, Vaibhav Deshmukh NEET, क्योंकि मेरा नाम, मेरा सरनेम देशमुख, उसके सामने बस आपको NEET या प्यारा सा गंदा सा नाम लगा के सर्च करना है, आराम से हो जाएगा। अगर कुछ आपको चाहिए तो comment section is always open. And yes, let's end this topic. नए लेक्चर के अंदर जल्दी ही मिलेंगे, सभी टॉपिक्स को अटेंड कीजिएगा, ठीक है। Bye bye, take care.